जंक फूड खाना सब चाहते हैं पर उसे बिमार होना कोई नहीं चाहता इसलिए आये थे एरफ्राइर्स जो कि आपको जंक खाने में मदद करते हैं बिना बहुत ज़्यादा तेल को यूज किये है जो हेलो नमस्कार आप सभी का फिर से सवागत है भी टेक पर मैं हूं भीमजेन और आज हम बात करने वाले हैं बेस्ट फ्राइर्स की और डर इस वीडियो में चलते हैं जिसकी बात अभी हम वीडियो के लास्ट में करेंगे सो स्टार्ट करता है बिल्कुल बेसिक एर फ्रैर से जो कि हमारा आजाता है पिजिन की तरफ से पिजिन का ये 1200 वोट की पावर वाला एर फ्रैर काफी बढ़िया है इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स देखने में मिल जाते हैं और ये कॉंपीट करता है इससे डबल रेट वाले फिलिप्स के एर फ्रैर से तो मतलब वो बहुत सारे फीचर्स आपको काफी कम बजट में देता है बात करें इसकी प्रैजिंग की तो सेल के अंदर आप इसे बाय कर सकते हो पाच्चे सो से चब्वी सो रुपे के प्रैस पे कभी के बारी आउट अफ शोक बे हो जाता है क्योंग इस एर फ्रैर की डिमांड सबसे ज्यादा रहने वाली है और इसका जो बेसिक प्रैस है वो तीन जार पे अठाई सो रुपे के आसपास रहता है अगर हम पिजन वाले एर फैर से थोड़ी बेटर बिल्ट कॉलिटी चाहते है तो हम लाइफ लोंग वाले एर फैर की तरफ जा सकते है प्राइस इसका 35 रुपे आपको देखने को मिल जाएगा सेल बगारा में 3,000-32 रुपे के आसपास चला जाता है और ये वही सारे सेन फीचेस आपको प्रोवाइट कर देता है जो कि आपको पिजन में देखने को मिलते थे तो इन दोनों ही एर फैर्स में आपको 7-8 प्रीसेट ओप्शन देखने को मिल जाएगे जिससे आप इजी कुकिंग कर सकते हो साथ साथ एक नॉर्मल मोर देखने को मिल जाएगा जो कि आप टेंपरेचर और टाइम अज़ेस्ट कर सकते हो ये सारे ही एर फैर्स की फोटोस और इनके लिंक आपको आपकी स्क्रीन पर साथ साथ डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगे तो डेफिनेटली आप वहीं से परजेस्ट करना ताकि चैनल को थोड़ी सी हल्प हो जाए नेक्स्ट है इनलसा का एर फैर अब ये आपको यहाँ पर ज्यादा वोटेज प्रोवाइड कर देता है ज्यादा वोटेज मतलब ज्यादा हीटिंग तो ये आपको 1400 वोट में देखने को मिल जाता है इसके अंदर भी आपको बहुत सारे प्रिसेट ओप्शन देखने को मिल जाते है इसका price वैसे तो 4000 पे रहता है पर sale के अंदर इसके अंदर काफी भारे discount देखने को मिल जाता है जिसकी मदद से ये airfryer भी आपको 3000 पे तक का देखने को मिल जाता है इसके अंदर भी same top की तरफ आपको काफी साइर preset menu option देखने को मिल जाएंगे साथ सामनी तरफ कुछ heating recommendations है वो आप आसानी से try कर सकते हैं अब next बात कर लेते हैं Philips के airfryer की जैसे कि आप मेरे सामने दो सकते हो ये एक Philips का airfryer रखा हुआ है ये कई models में आता है और Philips के पास airfryer की बहुत बड़ी range है इसके अंदर से जो recommended है मेरे वो आप description में देख सकते हो start इसका करना 1400 वोट के आसपास से उसके बाद इसके अंदर 1500 वोट का भी आता है 2000 वोट का भी आता है और इसके बाद कितना ही ऊपर ले लो कमाल के बात यह है इसके अंदर एक unique technology देखने रूज जाती है जिसकी मदद से आपकी cooking थोड़ सी even हो जाती है as compared to इससे पहले वाले air fryers तो में लिए air fryers में क्या होता है? hitting होती है top side से अंदर गाना पकता तो है पर आपको हर air fryers में उसे निकाल के बार बार गुमाना पड़ता है ताकि even cooking हो पाए अब वो जो भार बार निकाल के घुमाना है like ये tray इस तरह से निकल जाती है और उसे आपको इस तरह से shovel करना पड़ता है ये process कम हो इसके लिए Philips में आपको एक extra basket देखने को मिल जाती है जिसके wrap around heat खाने को नीचे से और side से पकाती है हालांकि ये technology अच्छी work करती है और Philips ही थे जिन्होंने सबसे पहले air frat की technology को लेकर आये थे पर बस आपको इसके अंदर थोड़ा सा कम इसको बाहर निकाल के toss करना पड़ेगा as compared to other air frats क्योंकि इसकी हल किसी better technology है अब Philips एक काफी अच्छा standard है अगर आपको premium category में एक अच्छा air frats जीए पर अगर आप इससे भी ज़्यादा premium जाना चाहते हो तो आप Morphe Richard के air frat के तरफ जा सकते हो उनका price 4 liter के अंदर 1500 वोट के अंदर करीबन 5000-5000 पर के असपास रहता है और अगर आप उसको sale वेगरा में बाहर करते हो तो आपको 500-600 रुपे off देखने को मिल जाएगा ये frats भी काफी अच्छे है और recommended models same आपको description में देखने को मिल जाएगे तो ये होगी हमारी main brands और main kamal के air frats अब मैंने क्यों कहा था कि आपको 4 liter और 6 liter वाला air frat ही लेना चाहिए क्योंकि air frats के अंदर आपको tossing का बहुत पंगा होता है तो अगर आप 4 liter की capacity यूज़ कर रहे हो उसके अंदर भी आप जब half fill करोगे ना इसे तभी आसानी से toss कर पाऊगे और तभी उसका best use निकल पाएगा और तभी even cooking हो पाएगी same 6 liter में होता है पर अगर आप इसे और बढ़ा लने जाते हो तो वहाँ पर जब quantity बहुत बढ़ जाती है तो वहाँ पर air fryer उतना efficiently work नहीं करता आपको बहुत ज़्यादा even cooking देखने को नहीं मिलती और बहुत ज़्यादा time भी लगता है तो इसलिए 6 liter से ज़्यादा air fryer मत पर्चेज करना अगर आपके बात बहुत ज़्यादा time है तो अलग बात है क्योंकि तेल में तलना 2 मिनट का काम है इसके अंदर तलना 15 मिनट लगते हैं अगर आप पहले बार air fryer try कर रहे हो तो definitely इस बात को याद रखना कि cooking इसके अंदर बहुत ज़्यादा time लेती है और इसलिए छोटी-छोटी amount में आपको multiple times cooking करनी पड़ेगी बात करें और कुछ bonus air fryer की तो जिन लोगों को see-through वाले air fryer पसंद है कि या सामने की तरफ ये glass हो ताकि आपको दिख जाए कि आपका खाना जलतो नहीं रहा तो ये दो recommended models है जो कि एक favor की तरफ से आता है और एक hevels की तरफ से आता है इन दोनों को आप check out कर सकते हो दोनों का link सेम आपको description में देखने को मिल जाएगा सारे ही air fryer जो मैंने recommend करें कमाल के है आप अपने budget के according purchase कर सकते हो सभी में कुछ-कुछ preset menu options देखने को मिल जाएगे हाला कि Philips एक extra आपको recipe की app भी provide करता है तो उसको भी आप try कर सकते हो but you care about the app? खेर आज की वीडियो के लिए इतना ही झाल